शहर के बहुत दूर एक छोटा सा गांव था। उस गांव में बहुत सारी बकरियां बकरियां और गाय थीं। उस गांव के जंगल में एक शेर रहता था जो रोजाना वहां आकर गांव वालों की बकरी और मुर्गियों को खा जाता था।
सारे गांव वालों में से तंग आकर शेर को पकड़ने का इरादा किया और जहां से शेर आता था उसके रास्ते में एक पिंजरा रख दिया।
हम्म, आज तो खा जाऊंगा सबको, सब बकरियां खा जाऊंगा मैं।
रात को जब शेर गांव की तरफ बढ़ने लगा तो अंधेरे में सिर्फ मेरा दिखाई नहीं दिया और वो जाकर पिंजरे में फंस गया।
उसने वहां बहुत चिल्लाया, लेकिन उसकी आवाज़ सुनने वाला वहां पर कोई मौजूद नहीं था। सुबह हुई, सुबह एक ब्राह्मण वहां से गुजरने लगा तो उसे शेर दिखाई दिया। शेर ने ब्राह्मण से कहा कि मैं यहाँ फंस गया हूँ, प्लीज़ मुझे यहाँ से बचा लीजिए। ब्राह्मण को बेचारे शेर पर दया आ गई और उसने पिंजरा खोलकर शेर को बाहर निकाल दिया।
ब्राह्मण ने कहा कि मैंने शेर की जान छिड़ गया और उसे पिंजरे से बाहर निकाला है, लेकिन अब यह मुझे भी खाना चाहता है। यह सुनकर बंदर कहने लगा कि इतना बड़ा शेर, इतना ताकतवर शेर इस पिंजरे में कैसे आ सकता है।
जैसे ही शेर पिंजरे से बाहर निकला, उसने Brahman पर झपट्टा मारने की कोशिश की और इतने में ब्राह्मण झाड़ पर चढ़ गया। शेर झाड़ के नीचे बैठ गया ताकि ब्राह्मण विचित्र और गुस्से साले ये सब बंदर एक झाड़ पर बैठकर देख रहा था। बंदर ने ब्राह्मण से कहा, भाई क्या हुआ?
ब्राह्मण कहता है, हाँ मेरे सामने यह पिंजरे में था। इस पर बंदर कहता है कि मैं तो यह मान ही नहीं सकता, इतना बड़ा शेर के पिंजरे में जा सकता है और इतनी देर तक रह सकता है। यह सुनकर शेर ने कहा, हाँ मैं इस पिंजरे में था। यूं सुनकर बंदर कहता है कि नहीं, यह तो मैं मान ही नहीं सकता।
अब शेर के सब्र का बांध टूट गया और उसने सोचा कि ऐसा कैसा मैं नहीं जा सकता, ये देखो मैं दोबारा तुम्हें जाकर बदला तो हूँ। और जैसे ही दोबारा शेर पिंजरे के अंदर गया, बंदर ने झट से झाड़ पर से छलांग लगाई और पिंजरे का गेट बंद कर दिया और Brahman से कहा, जाओ जल्दी अपनी जान बचाकर भागो।